क्या हाल चाल, उम्मीद करता हूँ सब मस्त होंगे और मजे में होंगे और खूब जम के पढ़ाई कर रहे होंगे। तो बच्चों हम आ गए हैं अपने रोटेशनल मोशन के अगले लेक्चर में, जहां पे हम पढ़ने जा रहे हैं ANGULAR MOMRNTUM. बच्चों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इससे रिलेटेड आने वाले लेक्चर्स में और भी कॉन्सेप्ट कवर हम करेंगे। तो इसको जानना और समझना, इसके बारीकियों को समझना, इसके छोटे-छोटे पॉइंट्स को समझना हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। तो हम इसके छोटे-छोटे पॉइंट्स देखेंगे और इस पे इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स भी कवर करेंगे। तो आप पूरे वीडियो को अच्छे से देखना और एक-एक कॉन्सेप्ट को आप नोट डाउन करना, क्योंकि एक-एक पॉइंट यहाँ पे मैं जो लिखाने जाऊँगा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। तो बच्चों ANGULAR MOMENTUM क्या है, ध्यान से देखो। पहले तो हमें ये समझना है कि लीनियर मोमेंटम क्या है। तो सर हाँ, लीनियर मोमेंटम आपने पढ़ाया था कि अगर कोई मास m है और मास m किसी वेलोसिटी v से मूव कर रही है तो उसका लीनियर मोमेंटम हम लिखते थे p is equal to mass into velocity v vector, यही लिखते थे, ये लीनियर मोमेंटम लिखते थे। अगर कोई मास m, बॉडी m अगर लीनियर मोशन कर रहा है, लीनियर मोशन मतलब स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा है, तो उसका जो मोमेंटम लिखते थे वो कैसे लिखते थे, मास इंटू वेलोसिटी वेक्टर। अब ANGULAR MOMENTUM में क्या है कि अगर कोई बॉडी किसी एक्सिस या किसी पॉइंट के अबाउट रोटेट कर रहा है तो उस केस में हम उसके लीनियर मोमेंटम की जगह क्या लिखेंगे, ANGULAR MOMENTUM लिखेंगे। क्या लिखेंगे, ANGULAR MOMENTUM लिखेंगे। तो सपोज कोई पॉइंट P है, ये है पॉइंट P है, और इस पॉइंट P के अबाउट कोई ऑब्जेक्ट है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, वो जो है वेलोसिटी वेक्टर उसका कुछ इस डायरेक्शन में है, वो इस पॉइंट P के अबाउट रोटेट करने की कोशिश कर रहा है, रोटेट करने की क्या कर रहा है, कोशिश कर रहा है। ऐसे ध्यान से देखो, ये हो गया, इसको लाइन ज्वाइन कर, ये इसके अबाउट पॉइंट P के अबाउट ऐसे रोटेट करने की कोशिश कर रहा है, एक सर्कल में, एक सर्कल में ऐसे रोटेट करने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो अब इसका ANGULAR MOMENTUM कैसे लिखेंगे, ये पॉइंट P है और इस पॉइंट P से और इस मास m के बीच में जो पोजीशन वेक्टर दिया गया वो वेक्टर r से दे रहा हूं, ठीक है। अब इस मास m के पास लीनियर मोमेंटम क्या है, लीनियर मोमेंटम है sir P is equal to m into v velocity vector. तो ANGULAR MOMENTUM हम कैसे लिखते हैं, ANGULAR MOMENTUM लिखते हैं L वेक्टर से, ध्यान देना L वेक्टर से लिखते हैं ANGULAR MOMENTUM. ये है angular, ANGULAR MOMENTUM. ANGULAR MOMENTUM लिखते हैं vector r cross m v, vector r cross m v. R vector और लीनियर मोमेंटम वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट जो होता है वो हमें देता है ANGULAR MOMRNTUM. वो क्या देता है हमें? ANGULAR MOMRNTUM देता है। अब इसको ध्यान से देखो, अब जब मैं टॉर्क पढ़ा रहा था तो टॉर्क बताया था वेक्टर आर क्रॉस एफ या आर इंटू एफ परपेंडिकुलर या आर परपेंडिकुलर इंटू एफ। वैसे ही यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, R into M V perpendicular या R perpendicular into M V. ठीक है, कैसे, ध्यान दो। देखो अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ से इसको पीछे की तरफ एक्सटेंड कर रहा हूँ, इस लाइन को पीछे की तरफ एक्सटेंड कर दिया और इस पे परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दिया, परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दिया। ठीक है, इस लाइन को वेक्टर आर वेक्टर को ऐसे एक्सटेंड कर दिया, इसके एंगल बीच है थीटा। तो बताओ ये है आर वेक्टर, ये है आर वेक्टर। ठीक है, तो ANGULAR MOMRNTUM क्या होगा, vector R cross M V. तो vector R cross M V होगा, vector R cross M V होगा, तो R into M V into sine theta होगा, यही होगा। L is equal to, L is equal to. अब एक चीज़ बताओ, R into M V sine theta, तो आर साइन थीटा क्या होगा, ये आर और साइन थीटा क्या होगा, तो ये वेक्टर आर है, ये है थीटा, तो ये आर है, ये होगा आर कॉस थीटा, तो ये क्या होगा R sine theta, R sine theta. इसको मैं आर परपेंडिकुलर बोल रहा हूँ, क्यों, क्योंकि वो वेलोसिटी वेक्टर पे क्या है, परपेंडिकुलर है। तो ये हो जाएगा R perpendicular into M V. समझ में आई बात, R perpendicular into M V. अब एक और तरीका है, L is equal to, L is equal to, ध्यान देना, इस वेलोसिटी वेक्टर को क्या कर रहा हूँ मैं इस पे, इस वेलोसिटी वेक्टर को क्या कर रहा हूँ मैं इस पे परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहा हूँ। ये एक हो गया एम वी परपेंडिकुलर, ठीक है, और ये हो जाएगा एम वी पैरेलल, ठीक है, एम वी पैरेलल। तो आर क्रॉस एम वी मतलब R into M V sine theta, तो ये हो गया R into M V sine theta. कैसे देखो, ये है थीटा, तो ये हो जाएगा एम वी कॉस थीटा और ये हो जाएगा एम वी साइन थीटा, ठीक है। तो R into M V sine theta मतलब we perpendicular, we perpendicular, यही तो है we perpendicular. ध्यान दे, ध्यान से समझ में आई बात। तो ये दोनों में से कोई भी आप फॉर्मूला लगा सकते हो, ध्यान से दो कि ये में से, ये दोनों में से कोई भी आप फॉर्मूला लगा सकते हो, या तो ये या तो ये, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, और रूल, रूल मैं बताने जा रहा हूँ, उसको फॉलो करना है। रूल है, फर्स्ट है either, either find V perpendicular, perpendicular component of velocity vector, either find v perpendicular component of velocity vector to, to किसके, to position vector, position vector, position vector और, और सेकेंड में find r perpendicular component of position vector, position vector to what, to velocity, velocity vector. Velocity vector पे या तो आर परपेंडिकुलर निकाल लो या आर वेक्टर पे we perpendicular निकाल लो, दोनों में से कोई एक काम कर लो तो आपका काम हो जाएगा। ठीक है, ये है ANGULAR MOMENTUM about a point का पूरा कॉन्सेप्ट, ये है ANGULAR MOMENTUM about a point का पूरा कॉन्सेप्ट। तो ये फर्स्ट पॉइंट था जिसमें हमने डिस्कस किया ANGULAR MOMENTUM about a point. तो ये ए पार्ट था अबाउट अ, अबाउट पॉइंट। ठीक है, अब सेकेंड पार्ट डिसाइड करेंगे जिसमें हम डिस्कस करेंगे ANGULAR MOMENTUM about axis. अच्छा, एक और चीज़, एक और पॉइंट है इसमें, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर, अगर ध्यान देना कि अगर मेरा v perpendicular और r perpendicular, v already r perpendicular के है, ठीक है, v already जो है r के परपेंडिकुलर है, तब तो आपको कोई चीज़ करने की ज़रूरत ही नहीं है। जैसे कि ध्यान दो, एक ये है, ये है और पॉइंट ओ जिसके अबाउट मेरा ऑब्जेक्ट क्या है, रोटेट कर रहा है, और ये है वेक्टर r, ठीक है, और ये है मेरा velocity vector, velocity vector v, ठीक है, ये है वेक्टर r और ये है वेलोसिटी वेक्टर। अब ये देखो, इन दोनों के बीच में ऑलरेडी 90 डिग्री का एंगल है, तो आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। आप L जो है सीधे लिख सकते हो M R cross M V, R cross M V, R M V, सीधे आर एम वी लिख सकते हो। कैसे? क्योंकि आर पे है V perpendicular already, R M V, ठीक है। तो ये आप एक और पॉइंट है जो आप नोट कर सकते हैं, जब मेरा ऑब्जेक्ट जो है पोजीशन वेक्टर से 90 डिग्री एंगल बना के मूव कर रहा है, जब मेरा ऑब्जेक्ट जो है पोजीशन वेक्टर से 90 डिग्री एंगल बना के मूव कर रहा है, तो उसका लीनियर मोमेंटम को हम कैसे लिखेंगे, एम वी, और ANGULAR MOMRNTUM को कैसे लिखेंगे, आर क्रॉस एम वी या सीधे आर एम वी, ठीक है, क्योंकि एंगल क्या है 90 डिग्री, तो साइन थीटा, साइन 90 क्या है 1, ठीक है। समझ में आई बात इतनी? तो इतनी बात समझ में आ गई तो ANGULAR MOMENTUM about point का जो कॉन्सेप्ट है वो खत्म होता है। अब ANGULAR MOMENTUM about axis हम कवर करेंगे, ठीक है, ध्यान दो।
ध्यान दो कि ANGULAR MOMRNTUM अबाउट एक्सिस हम कवर कैसे करेंगे। देखो ANGULAR MOMRNTUM अबाउट एक्सिस के लिए क्या है, मैं इसको इरेज कर रहा हूँ, मैं इसको इरेज कर रहा हूँ, मैं इसको इरेज कर रहा हूँ और हम कवर करेंगे ANGULAR MOMRNTUM अबाउट एक्सिस। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था और ANGULAR MOMRNTUM अबाउट एक्सिस भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सेम चीज़ है लेकिन समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। B about axis, about axis. पहले क्या था, मेरा ऑब्जेक्ट जो है वो क्या कर रहा था, किसी पॉइंट के अबाउट रोटेट कर रहा था। अब मेरा ऑब्जेक्ट जो है वो क्या करेगा, किसी एक्सिस के अबाउट रोटेट करेगा। क्या करेगा, किसी एक्सिस के अबाउट रोटेट करना शुरू करेगा। ये रहा मेरा एक्सिस, ठीक है। अगर इस एक्सिस के अबाउट रोटेट कर रहा है मेरा कोई ऑब्जेक्ट, सपोज ये रहा मास m और ये है कुछ ऐसे वेलोसिटी वेक्टर, ऐसा v बना रहा है, ऐसा बना रहा है, सपोज जूम करो ऐसा, तो ये है v, ठीक है। तो इससे जो है, इस एक्सिस से मैं क्या करूँगा, एक r परपेंडिकुलर ड्रॉ करूँगा, r perpendicular vector, r perpendicular, r vector. तो इस वेलोसिटी वेक्टर पे जो मेरा r परपेंडिकुलर वेक्टर होगा उससे मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करूँगा किसको, मोमेंटम को, तो मेरा ANGULAR MOMRNTUM निकलेगा। देखो ANGULAR MOMRNTUM कैसे लिखते हैं, ANGULAR MOMRNTUM, ANGULAR MOMRNTUM ध्यान से देखना, बहुत सिंपल शब्दों में हम इसको समझेंगे। ANGULAR MOMRNTUM लिखेंगे vector r cross M V sir, यही मैंने बोला लीनियर मोमेंटम को आर पोजीशन वेक्टर से हम क्या करेंगे, क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे। तो अब इसमें मैंने बोला सर कि vector r into M V sine theta, यही है vector r into M V into sine theta, ये आर का मॉड्यूलस है, ठीक है, और वेक्टर we का भी मॉड्यूलस है इंटू साइन थीटा। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं R M V sine theta, सही बात है, इतनी बात समझ में आ गई। अब हमें क्या करना है, जब भी कोई एक्सिस के अबाउट ऑब्जेक्ट रोटेट करता है तो हमें we perpendicular निकालने की कोशिश करना है। हमें क्या करना है, रूल में देखो, रूल में क्या करना है, रूल में find perpendicular component of, perpendicular component of, of velocity vector टू किसके, position vector, position vector, position vector के परपेंडिकुलर तो निकालना, ठीक है। तो हमेशा ये काम करना है, कौन वेलोसिटी वेक्टर का जो है परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर कंपोनेंट निकालना है। किसके परपेंडिकुलर होना चाहिए, पोजीशन वेक्टर के परपेंडिकुलर होना चाहिए। तो देखो एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे एक एक्सिस लेता हूँ जो कि क्या है, इस प्लेन में अंदर जा रहा है, इस प्लेन में क्या जा रहा है, अंदर जा रहा है। तो अब मैं क्या किया, यहाँ से एक आर वेक्टर बनाया, आर वेक्टर बनाया, यहाँ पे मास एम है, ठीक है, मास एम है, और ये जो है मास एम जो है इस वेलोसिटी से इधर जा रहा था, इधर जा रहा था, फिर से मैं बना रहा हूँ, इधर जा रहा था। अब मैं क्या करूँगा, ये है मेरा वेलोसिटी वेक्टर v, तो अब मैं क्या करूँगा, इस वेलोसिटी वेक्टर v का एक परपेंडिकुलर कंपोनेंट निकालूंगा। कैसा निकालूंगा, परपेंडिकुलर कंपोनेंट। परपेंडिकुलर कंपोनेंट किसके, आर वेक्टर के। तो मैं आर वेक्टर के परपेंडिकुलर कंपोनेंट निकाला। ये है एंगल थीटा, सपोज ये है एंगल, ये है एंगल थीटा, ये तो ये हो जाएगा v sine theta, और ये क्या हो जाएगा v cos theta, v cos theta, ठीक है। तो आर क्रॉस एम वी मतलब R M V sine theta, सही बात है, ये वेक्टर आर है, ये है वेलोसिटी वेक्टर, और उनके बीच का एंगल थीटा, तो मतलब कि उनका क्रॉस प्रोडक्ट क्या होगा, R cross M V, R M V sine theta. और वी परपेंडिकुलर क्या है, वी परपेंडिकुलर है v sine theta, तो ध्यान देखना R M V sine theta क्या है, ये है वी परपेंडिकुलर, तो R into M into V perpendicular, ये हो गया मेरा linear momentum into R vector, जो कि हो गया मेरा ANGULAR MOMRNTUM, जो कि क्या हो गया मेरा ANGULAR MOMRNTUM. तो ये हो गया मेरा ANGULAR MOMRNTUM का फॉर्मूला। ANGULAR MOMRNTUM बेसिकली क्या है, क्रॉस प्रोडक्ट है लीनियर मोमेंटम का और पोजीशन वेक्टर का। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, जब कोई ऑब्जेक्ट लीनियर मोशन कर रहा है तो लीनियर मोमेंटम लिखते हैं मास इनटू वेलोसिटी वेक्टर। लेकिन जब कोई ऑब्जेक्ट किसी पॉइंट या किसी एक्सिस के अबाउट रोटेट करने की कोशिश कर रहा है तब हम ANGULAR MOMRNTUM लिखते हैं, ठीक है। और ANGULAR MOMRNTUM जो है कैसे प्रोड्यूस होता है, ANGULAR MOMRNTUM जो है टॉर्क के अबाउट प्रोड्यूस होता है। अगर किसी ऑब्जेक्ट पे आप फोर्स लगाओगे और फोर्स जो है, फोर्स का नेचर जो है टॉर्क का होगा, मतलब फोर्स जो है टॉर्क प्रोड्यूस करेगा, तो उसके कारण ऑब्जेक्ट क्या है रोटेट करना शुरू करेगा एक सर्कल में, या रोटेशन के का उसका टेंडेंसी होगा, रोटेशन का टेंडेंसी होगा, तो उसमें जो है मोमेंटम प्रोड्यूस होगा। वो कैसा मोमेंटम प्रोड्यूस होगा, ANGULAR MOMRNTUM प्रोड्यूस होगा। और टॉर्क का कॉन्सेप्ट जो है इससे पहले वाले लेक्चर्स में मैंने डिस्कस कर दिया है, ठीक है। तो ये हो गया मेरा ANGULAR MOMRNTUM का कॉन्सेप्ट। अच्छा, अब ANGULAR MOMRNTUM में एक और चीज़ आता है कि अगर आपका जो वेलोसिटी वेक्टर है, अगर वेलोसिटी वेक्टर एक्सिस के पैरेलल है तो आपका ANGULAR MOMRNTUM जीरो होगा। नोट करके लिखोगे, नोट, नोट है if velocity, velocity vector passes through the axis of rotation, axis of rotation or is parallel, parallel or is parallel to axis of rotation, of rotation, then its angular momentum is zero. Its angular momentum is zero. काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ध्यान देना। इस, इसमें देखो, इस केस में ये वेलोसिटी वेक्टर जो है, यहाँ पे वेलोसिटी वेक्टर है जो इसमें क्या होगा, ये जो है एक्सिस से पास करेगा, तो एक्सिस से पास करेगा तो इस पे जो है आर वेक्टर जो है, इसका जो आर वेक्टर है वो जीरो होगा, इसमें जो आर वेक्टर है वो जीरो होगा, ना कि ये होगा। जनरली बच्चे यही आर वेक्टर लिख देते हैं, ये आर वेक्टर नहीं होगा। जनरली आर वेक्टर जो होता है वो एक्सिस से वेलोसिटी वेक्टर पे होता है, तो वेलोसिटी वेक्टर तो आपका जो है एक्सिस से पास ही कर रहा है, तो एक्सिस से पास कर रहा है तो आर वेक्टर जो होगा वो जीरो होगा, तो इसलिए आपका ANGULAR MOMRNTUM क्या होगा, जीरो होगा। इसलिए ये मैंने फिगर बनाया था, उसके बाद इसलिए मैंने ये फिगर बनाया था। यहाँ पे देख लो, ये जो है यहाँ पे एक्सिस जो है अंदर है, बुक में आप अगर बुक को देख रहे हो तो बुक के अंदर एक्सिस है, तो ये वेलोसिटी वेक्टर जो है आपके बुक के अंदर जो एक्सिस जा रही है उसको कभी भी टच ही नहीं करेगा, क्रॉस ही नहीं करेगा, इसलिए आपका जो ANGULAR MOMRNTUM है आर क्रॉस एम वी आएगा, उसकी एक वैल्यू आएगी। लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे वेलोसिटी वेक्टर जो है आपका सीधे जा करके जो है टर्मिनेट हो जा रहा है किस पे, एक्सिस पे, तो इसलिए आर वेक्टर जो है वो आपका जीरो हो गया। यहाँ पे आर वेक्टर जो है वो क्या है, जीरो हो गया, इसलिए आपका ANGULAR MOMRNTUM क्या हो गया, जीरो हो गया। ठीक है, दूसरा कॉन्सेप्ट ये है कि अगर आपका वेलोसिटी वेक्टर, ये देखो ये एक्सिस है ऐसे, और आपका वेलोसिटी वेक्टर ऐसा पैरेलल है, ऐसा पैरेलल है, ठीक है, और ये रहा, ये रहा पोजीशन वेक्टर आर, ठीक है, ये रहा पोजीशन वेक्टर आर। अगर ये पैरेलल है उस केस में भी आपका ANGULAR MOMRNTUM जीरो होगा। क्यों? क्योंकि ये वेक्टर आर जो है ये दोनों एक्सिस और वेलोसिटी दोनों के परपेंडिकुलर होनी चाहिए, तभी आपका ANGULAR MOMRNTUM आना, आना है, तभी आपका ANGULAR MOMRNTUM क्या है, आता है। तो आपका जो ANGULAR MOMRNTUM है तभी लिखते हो जब वेक्टर आर जो है आपके एक्सिस और वेलोसिटी दोनों के परपेंडिकुलर। देखो इस केस में ये वेक्टर आर जो है ये एक्सिस जो कि क्या है बॉडी के अंदर या ऑब्जेक्ट या बुक के अंदर जा रही है और ये वेलोसिटी वेक्टर के भी परपेंडिकुलर है, तो ये दोनों के परपेंडिकुलर है वेक्टर आर, तभी आप आर क्रॉस एम वी लिख रहे हो, मोमेंटम ANGULAR MOMENTUM. तो इतने कॉन्सेप्ट है, इतना कुछ लिखा है, इसलिए इसको समझना हमें काफ़ी ज़रूरी है। इसका जस्टिफिकेशन और इसका प्रॉपर जो रीज़न है वो मैं यहाँ पे आपको दे रहा हूँ। अच्छा, एक और चीज़, अगर मैं इस एक्सिस को, ये जो अंदर एक्सिस जा रही है उसको मैं एक्स एक्स डैश से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, तो यहाँ पे आपका ANGULAR MOMRNTUM अबाउट एक्सिस जो है वो एक्स एक्स डैश ऐसे लिखते हो, R L X X dash is equal to R M V perpendicular. ठीक है, समझ में आई बात? तो इतना अगर समझ में आ गया तो हम इस, इस कॉन्सेप्ट को क्या, अब इतनी बात होने के बाद अब हम ANGULAR MOMENTUM of a discrete particle समझने के बाद, देखो ये जो था एक पार्टिकल जो था, ये जो था ये पार्टिकल डिस्क्रीट पार्टिकल था। क्या था? डिस्क्रीट पार्टिकल था। तो डिस्क्रीट पार्टिकल का ANGULAR MOMENTUM समझने के बाद अब हम रिजिड बॉडी, अगर कोई बॉडी है, कंटिन्यूअस बॉडी है, उसका हम कैसे ANGULAR MOMENTUM लिखेंगे ये हम समझेंगे। अभी तक हमने क्या समझा था? अभी तक सर हमने समझा था कि एक कोई डिस्क्रीट मास है, ये है डिस्क्रीट मास, क्या है ANGULAR MOMENTUM ऑफ, ये लिख रहा हूं मैं discrete particle, discrete particle, particle, discrete particle. तो उस केस में हम आर क्रॉस एम वी से लिख रहे थे, लेकिन अगर मेरा कंटिन्यूअस बॉडी रहेगा तो उसका हम ANGULAR MOMENTUM कैसे लिखेंगे अब हम वो देखेंगे। तो ध्यान दो, ANGULAR MOMENTUM of, ANGULAR MOMENTUM of continuous body, body same formula मैं अप्लाई करूंगा यहाँ भी, और देखना चीज़ों को डिराइव करूंगा। आपको कभी भी कंफ्यूजन ही नहीं होगा कि अगर, अगर डिस्क्रीट पार्टिकल बॉडी रही तो कौन सा फार्मूला लगाना है और कंटिन्यूअस बॉडी रही तो कौन सा फार्मूला लगाना है, आपको एकदम चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो देखो, अगर मैं एक एक्सिस ले रहा हूँ, एक एक्सिस ले रहा हूँ और उस एक्सिस के अबाउट मेरा जो है ऑब्जेक्ट जो है ये रहा, ये रहा मेरा कुछ ऐसा ऑब्जेक्ट रहा, ये जो है रोटेट कर रहा है, रोटेट कर रहा है कैसे, एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से। तो यहाँ पे सपोज मैं एक डिस्क्रीट मास एम वन ले रहा हूँ, ठीक है, फिर यहाँ पे डिस्क्रीट मास एम टू ले रहा हूँ, ऐसे छोटे-छोटे बहुत सारे मासेस मैंने ले लिए, डिस्क्रीट मास एम थ्री ले रहा हूँ। तो अब मैं इन सब का अगर सारे मासेस का ANGULAR MOMENTUM मैं जोड़ दूंगा तो पूरे बॉडी का ANGULAR MOMENTUM मेरा निकल के आ जाएगा। तो मैं ये रहा axis suppose X X dash, ठीक है, और इनका वेलोसिटी है इधर we one, इस ये we to है और ये है we one और ये है we three. देखो यहाँ पे क्या है, we to और एक्सिस दोनों के परपेंडिकुलर है, क्या है are to are one और ये है आर थ्री. ये देखो मैंने क्या बोला था कि जो पोजीशन वेक्टर है तभी आप ANGULAR MOMRNTUM निकाल सकते हो जब पोजीशन वेक्टर क्या है, एक्सिस और वेलोसिटी वेक्टर दोनों के परपेंडिकुलर है। देखो we to है जो परपेंडिकुलर वेलोसिटी है, किसके, एक्सिस के परपेंडिकुलर है और पोजीशन वेक्टर दोनों के परपेंडिकुलर है। तो पोजीशन वेक्टर भी क्या है, एक्सिस के परपेंडिकुलर है और वेलोसिटी वेक्टर दोनों के परपेंडिकुलर है। तो अब मैं ANGULAR MOMRNTUM जो लिखूंगा वो देखना, ANGULAR MOMRNTUM का मैं लिखूंगा हर एक, हर एक मास का, हर एक मास का लिखते जाऊंगा। तो वेक्टर आर क्रॉस एम भी होता है sir, vector R cross M भी होता है, तो R one into M V one हो जाएगा। क्यों? क्योंकि दोनों जो है आर के परपेंडिकुलर क्या है, वेलोसिटी वेक्टर है। तो सिंपली हम डायरेक्ट ANGULAR MOMRNTUM क्या लिख सकते हैं, R M V one, R M V. तो R one M V one plus R two M V two plus R three M M V three and so on and so on. ऐसे आप पूरा लिख सकते हो। हर एक मास को ऐड कर दोगे आप, हर एक मास को आप ऐड कर दोगे तो आप क्या है ANGULAR MOMRNTUM लिख सकते हो। तो उस केस में मैं क्या कर रहा हूँ कि ANGULAR MOMRNTUM को लिखने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, v is equal to R omega लिख रहा हूँ। तो R one into M, V one is equal to R one omega, R one omega plus R two into M into V two की जगह क्या लिख रहा हूँ, R two omega plus R three into M, V three की जगह क्या लिख रहा हूँ, R three omega and so on. तो ये देखो क्या हो गया, ये M R one square omega आ गया plus M R two square omega आ गया plus M R three square omega आ गया एंड सो ऑन। अब एक चीज़ बताओ, ये ओमेगा कॉमन आ जाएगा, ये M R one square plus M, M one R one square, ये एम वन है, ये एम टू है, ये एम थ्री है, ये एम वन है, ये एम टू है, ये एम थ्री है। M one R one square plus M two R two square plus M three R three square and so on. ये जो चीज़ है ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया है। एम आर स्क्वायर क्या है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला सर कैसे देते थे? सर मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला जो देते थे वो एम आर स्क्वायर से देते थे डिस्क्रीट मास का। तो अगर इन सारे मासेस का मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऐड कर दूं तो ओमेगा इंटू आई लिख सकता हूं। I is what? Moment of inertia of a body, of this rigid body about axis X X dash.
तो ये हो गया ANGULAR MOMENTUM of a body about axis X X dash, ठीक है, समझ में आई बात। तो ये कॉन्सेप्ट जो है ध्यान में हमेशा रखना है। ये मेरा डिवाइड डिराइव होके आ गया, ये जो है मेरा कॉन्सेप्ट डिराइव होके आ गया कि ANGULAR MOMENTUM of an rigid body या कंटिन्यूअस बॉडी जो है वो देते हैं सर आई इंटू ओमेगा से, आई इंटू ओमेगा से, ठीक है। ओमेगा क्या है? Omega is the angular speed. Omega क्या है? ओमेगा क्या है sir? Omega is the angular speed of rotation. ध्यान देना, एंगुलर स्पीड ऑफ रोटेशन है, ठीक है। और आई एक्स एक्स डैश क्या है? Is the moment of, moment of inertia, moment of inertia of body about axis of rotation, axis of rotation है। और एक्सिस ऑफ रोटेशन क्या है? एक्स एक्स डैश है, एक्स एक्स डैश, ठीक है, समझ में आई बात। तो इन कॉन्सेप्ट को डिस्कस करने के बाद अब इसको हम क्या करेंगे, क्वेश्चंस में अप्लाई करेंगे और क्वेश्चन में अप्लाई करने के बाद देखेंगे कि कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे इन कॉन्सेप्ट से, ठीक है। तब आपके जो कॉन्सेप्ट है और ज़्यादा क्लियर होंगे। तो देखो, A uniform rod of mass 300 gram and length 50 centimeter rotates at a uniform angular speed of 2 radians per second about an axis perpendicular to the rod through an end. अब क्या इसमें बोल रहा है कि एक रॉड है ऐसा, ठीक है, एक पतला सा रॉड है जो क्या कर रहा है, एक एक्सिस है यहाँ पे, एक उस एंड पे उस एक्सिस के अबाउट रोटेट कर रहा है। और एक्सिस कैसा है, परपेंडिकुलर है प्लेन के। ये अगर आपका प्लेन आप जिस बुक में लिख रहे हो, अगर वो प्लेन है उसके परपेंडिकुलर है, उस एक्सिस के अबाउट क्या है, ये ओमेगा रेडी रेडियंस पर सेकेंड से रोटेट कर रहा है। और ओमेगा की वैल्यू क्या है सर, ओमेगा की वैल्यू क्या है, 2 radians per second, 2 radians per second से ये रोटेट कर रहा है, ठीक है। Find the ANGULAR MOMENTUM of the rod about the axis of rotation. तो ANGULAR MOMENTUM of the rod about the axis of rotation sir क्या बताया मैंने अभी, सर बताया अभी मैंने आई इंटू ओमेगा से। आई, आई क्या है सर, आई होता है रॉड का about an end is M L square by three, ये सर आप पढ़ा चुके हैं सर, ये होता है M L square by three into omega. ये हो गया मेरा ANGULAR MOMENTUM, ये हो गया क्या मेरा ANGULAR MOMENTUM. तो L is equal to M L square by three into omega. Mass कितना है, 300 ग्राम है, तो 300 बाई थाउजेंड, और लेंथ कितनी है, 50 सेंटीमीटर है, तो लेंथ है 50 सेंटीमीटर मतलब 50 बाई हंड्रेड मतलब वन बाई टू, तो वन बाई टू स्क्वायर ठीक है, M L square by three into omega. Omega कितनी है, ओमेगा है टू रेडियंस पर सेकेंड, ठीक है। तो ये गया सर थ्री से हंड्रेड, ठीक है, ये जी दो जीरो से दो जीरो गया, तो ये आ गया one by ten into one by four into two, ठीक है। तो ये गया टू टू जा फोर, तो वन बाई ट्वेंटी मतलब कितना आ गया zero point zero five, zero point zero five. तो ANGULAR MOMRNTUM जो आपका निकल के आया सर वो आया जीरो पॉइंट जीरो फाइव, ठीक है। तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट था। कॉन्सेप्ट क्या था, ANGULAR MOMRNTUM हम कैसे लिखते हैं सर, ANGULAR MOMRNTUM हम लिखते हैं L is equal to I into omega, where I is what, moment of inertia of object about axis of rotation, ठीक है। अब पूछ रहा है सेकंड पार्ट में speed of the centre of the rod, centre of the rod का स्पीड क्या है। तो एक चीज़ बताओ, सेंटर ऑफ द रॉड क्या है, ये रहा, ये रहा सेंटर ऑफ द रॉड, ये रहा उसका suppose speed velocity of centre of mass V C M. कैसे निकालोगे, तो रिजिड बॉडी का जब कॉन्सेप्ट पढ़ा रहा था, फर्स्ट लेक्चर पढ़ाया था, तो उसमें बताया था कि वेलोस-, वेलोसिटीज और ओमेगा के बीच का रिलेशन क्या होता है। तो वेलोसिटी का रिलेशन क्या होता है सर, आर ओमेगा से होता है, v is equal to R omega. तो velocity of centre of mass जो है वो होगा आर, आर कितना है, डिस्टेंस एल बाई टू है, ये डिस्टेंस क्या है एल बाई टू है, एल बाई टू है इंटू ओमेगा, ओमेगा क्या है टू रेडियंस पर सेकेंड है, तो एल बाई टू, एल कितना है फिफ्टी सेंटीमीटर, तो फिफ्टी सेंटीमीटर मतलब वन बाई टू मीटर, तो वन बाई टू मीटर मतलब वन बाई टू ये हो गया, अब बाई टू ये है इंटू टू हो गया, ठीक है। तो ये हो गया टू से टू गया, वन बाई टू मतलब पॉइंट फाइव मीटर पर सेकेंड, ये हो गया velocity of centre of mass, ठीक है। अब तीसरा पॉइंट क्या है, तीसरा क्वेश्चन है इट्स काइनेटिक एनर्जी। तो काइनेटिक एनर्जी निकालने के लिए मैंने फॉर्मूला बताया था इसके पहले वाले लेक्चर में, half I hinge, I hinge into omega square, ये फॉर्मूला मैं बता चुका हूँ ऑलरेडी। या मैंने बताया था कि half into M V C M square plus half I C M omega square, ठीक है। तो ये दो फॉर्मूला मैंने बता चुका हूँ। तो इन्हीं दो फार्मूला में से मुझे कोई एक फार्मूला अप्लाई करना है, तो मैं पहला वाला फार्मूला अप्लाई कर रहा हूँ, half I hinge omega square. तो हाफ आई हिंज मतलब moment of inertia about hinge, मतलब जिसके अबाउट रोटेट कर रहा है, कितना है M L square by three, M L square by three into omega square. Omega कितना है टू रेडियंस पर सेकंड, टू का स्क्वायर, ठीक है। तो इतना कर दोगे तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखो एक काम करो, यहाँ से आई ओमेगा की वैल्यू कितनी आई है पॉइंट फाइव, पॉइंट जीरो फाइव। अब मैं क्या करूँ कि एल में मैं क्या कर रहा हूँ, देखो हाफ I into omega into omega, ऐसे लिख रहा हूँ, हाफ आई ओमेगा स्क्वायर को। आई ओमेगा की वैल्यू आ गई है मेरी हाफ, आई ओमेगा की वैल्यू क्या आ गई है पॉइंट जीरो फाइव, ओमेगा की वैल्यू क्या है टू, तो ये टू से टू गया, तो मेरा काइनेटिक एनर्जी कितना निकल के आ गया zero point zero five joules, zero point zero five joules निकल के आ गया मेरा काइनेटिक एनर्जी। तो कॉन्सेप्ट ये है, कॉन्सेप्ट ये था कि मेरा जो ANGULAR MOMRNTUM लिखते हैं किसी भी बॉडी का किसी भी एक्सिस के अबाउट, वो लिखते हैं ANGULAR MOMENTUM is equal to I into omega. जो आई होता है वो बेसिकली मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है किसी भी ऑब्जेक्ट का किसी उसके एक्सिस ऑफ रोटेशन के अबाउट, ठीक है। और ओमेगा जो है वो रोटेशन एंगुलर स्पीड है रोटेशन का, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट है। तो डिस्क्रीट पार्टिकल्स और कंटिन्यूअस पार्टिकल्स दोनों के लिए हमने कॉन्सेप्ट डिस्कस कर लिया है कि दोनों के ANGULAR MOMRNTUMS हम कैसे लिखते हैं। आने वाले लेक्चर्स में हम देखेंगे कि ANGULAR MOMRNTUM को कंजर्व किस केस में करते हैं, कंजर्वेशन ऑफ ANGULAR MOMRNTUM क्या आता है, एंगुलर टॉर्क क्या होता है, ये सब सारी चीज़ें हम देखेंगे, एंगुलर इम्पल्स क्या होता है, ये सारे कॉन्सेप्ट हम देखेंगे। तब तक से एंजॉय करिए, मस्त रहिए, जय हिंद।